Hello frnd, kaise ho aap sab log। Frnd, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके PF account में date of exit गलत अपडेट हो गई है तो उसको कैसे ठीक करें। क्योंकि फ्रेंड PF में अगर एक बार date of exit डल जाती है तो फिर वो ऑनलाइन चेंज नहीं होती है। फ्रेंड, अभी भी बहुत से मेंबर ऐसे हैं जिनकी कंपनी वालों ने उनके PF account में date of exit गलत अपडेट कर रखी है, और जिन मेंबर की कंपनी वाले date of exit नहीं डालते हैं तो मेंबर खुद से अपने uan नंबर से लॉगिन करके date of exit गलत अपडेट कर लेते हैं। उनको पता नहीं होता है कि कौन सी डेट डालनी होती है, और जब वो ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो उनका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाता है date of exit गलत अपडेट होने के कारण। तो फ्रेंड, आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि PF में date of exit कैसे ठीक होगी, इसलिए फ्रेंड video को last तक जरूर देखें। और फ्रेंड, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे channel Ashu Esi and PF knowledge को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड, अब बात करते हैं कि PF में date of exit कैसे सही होगी। फ्रेंड, इसके लिए आपको Form 5 और Form 10 फिल करना पड़ेगा। यह फॉर्म आपको कंपनी से भी मिल जाएगा और PF ऑफिस से भी आराम से मिल जाता है, और इसको आप गूगल से भी download कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे इस फॉर्म को भरें। फ्रेंड, अब video को ध्यान से देखना। फ्रेंड, यहाँ पर देखिए Form 5 हमारे सामने है। यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है name and address of the establishment. इसके नीचे आपकी कंपनी का नाम और पूरा एड्रेस आ जाएगा। फिर यहाँ कोड नंबर के आगे आपका PF account नंबर आएगा जो DL से स्टार्ट होता है। उसके बाद इन दोनों में कुछ नहीं आएगा। फिर यहाँ नीचे सीरियल नंबर में नंबर 1 डाल के उसके आगे अपना PF account नंबर लिख देंगे जो DL के बाद लास्ट में ऑब्लिक करके आता है। उसके बाद नेम ऑफ एम्प्लॉय में यहाँ पे इसके नीचे आपका नाम आ जाएगा। फिर फादर या हस्बैंड का नाम आ जाएगा। उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आएगी। फिर यहाँ सेक्स फिल कर देंगे, मेल या फीमेल। उसके बाद डेट ऑफ ज्वाइनिंग में आपको डेट डालनी है, कौन सी डेट से आपने कंपनी में काम करना स्टार्ट किया था। उसके बाद रिमार्क्स में अगर आप डालना चाहो तो correct of date of leaving डाल सकते हैं, और अगर नहीं डालना चाहो तो छोड़ देना, ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। फ्रेंड, अब आता है Form 10।
यहाँ पर सेम वही भर देंगे। सीएल नंबर में एक, उसके बाद PF account नंबर, फिर नाम, फादर या हस्बैंड का नाम, सेक्स मेल या फीमेल, उसके बाद डेट ऑफ leaving में आपको डेट डालनी है, कब आपने काम छोड़ा था, यह आपको कंपनी से पता करना है अगर आपको सही से मालूम नहीं है तो। उसके बाद रीजन फॉर leaving में आपको लेफ्ट ऑफ सर्विस डालना है और रिमार्क्स में अगर डालना चाहो तो correct of date of leaving डाल देना। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिग्नेचर ऑफ the employer, यहाँ पर आपकी कंपनी के मालिक के साइन होंगे स्टैम्प के साथ। फ्रेंड उसके बाद आता है Joint declaration form, इसको भी आप गूगल से download कर सकते हैं, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड ये देखिए फॉर्म हमारे सामने है। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको अपना बारह डिजिट का uan नंबर लिखना है और उसके आगे अपना मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद डेट के आगे आपको डेट डालनी है, जिस दिन आप इस फॉर्म को PF ऑफिस में सबमिट करेंगे उस दिन की यहाँ पर डेट डाल देंगे। फिर यहाँ नीचे PF ऑफिस का पूरा एड्रेस आ जाएगा, वो आप गूगल से भी सर्च कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ सब्जेक्ट में लिखा हुआ है joint declaration by the member and the employer, इसके आगे अपना PF account नंबर लिखना है। फिर यहाँ आई के आगे आपका नाम आ जाएगा। उसके बाद नीचे कंपनी का नाम और पूरा एड्रेस लिख देंगे। फिर यहाँ लास्ट में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डेट ऑफ leaving का, इसमें करेक्ट के आगे आपको डेट ऑफ leaving सही वाली डालनी है जो आपको अपने PF account में सही करानी है, और wrong में वो डालनी है जो आपने ऑनलाइन अपडेट कर रखी है। और इसमें ऊपर सारे कॉलम में कुछ भी नहीं भरना है। उसके बाद नीचे लिखा हुआ है name and signature of applicant, इसके आगे आपका नाम और साइन होंगे। उसके बाद लिखा हुआ है नेम ऑफ ऑथराइज सिग्नेचरी, यहाँ पर जो भी आपकी कंपनी का ऑथराइज पर्सन या employer है उसका नाम और साइन होंगे इस टाइम के साथ। फ्रेंड अब बात आती है डॉक्यूमेंट्स की। फ्रेंड सबसे पहले आपको ईसीआर की कॉपी लगानी है, उसमें हमने लास्ट कहाँ तक काम किया है उसमें कंट्रीब्यूशन आ जाता है। ये ईसीआर PF ऑफिस वाले Form 5 और 10 के साथ मांगते हैं, यह आपको कंपनी से मिल जाएगी। जिस मंथ में आपने काम छोड़ा है सिर्फ उसी मंथ की ही आपको ईसीआर निकालनी है। उसके बाद इसके साथ अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक अकाउंट लगाना है। इन सारी कॉपी पर आपके साइन होंगे और कंपनी के स्टैम्प के साथ। फिर पूरे सेट की आपको एक फ़ोटोकॉपी करनी है। एक ओरिजिनल सेट PF ऑफिस में जमा हो जाएगा और फ़ोटोकॉपी पर आपको रिसीविंग मिल जाएगी। फ्रेंड जो इसका प्रोसेस होता है वो 15 से 20 दिन का होता है। उसके बाद आप यूएन से चेक करके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड, आई होप कि आप सारी जानकारी अच्छे से समझ गए होंगे। फ्रेंड, अगर आपको अब भी कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या मुझे मेल भी कर सकते हैं। मेरी मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यह वीडियो उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है जिन लोगों के मेरे पास कमेंट्स आए थे और मेल भी आई थी और उनकी date of exit hundred one percent सही हो जाएगी।